हाय फ्रेंड्स, इस वीडियो के अंदर हम लोग कवर करेंगे जो अगला टी टेन का मैच खेला जाएगा C O L versus J B S के बीच में। इस वीडियो के अंदर दोस्तों मैं आपको दोनों ही टीमों की पूरी इन्फॉर्मेशन शेयर करूंगा बैटिंग ऑर्डर के साथ। दोस्तों कौन से प्लेयर आज आपको इस मैच के अंदर ओपन करते हुए दिखेंगे, कौन से प्लेयर फर्स्ट राउंड पे खेलेंगे, सारे प्लेयर्स का बैटिंग ऑर्डर के साथ मैं आपको सारी इन्फॉर्मेशन शेयर करूंगा कि कौन से प्लेयर का करियर रिजल्ट किस प्रकार है, करियर रिकॉर्ड किस प्रकार है। दोस्तों आपको पूरी इन्फॉर्मेशन मैं आपको शेयर करने वाला हूँ दोनों ही टीमों के बैटिंग ऑर्डर के साथ। तो दोस्तों ये वीडियो आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाला है, एक बार इस वीडियो को लास्ट तक जरूर वॉच करना। फ्रेंड्स वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को एक बार सब्सक्राइब जरूर कर लें। इस वीडियो के नीचे आपको सब्सक्राइब का बटन मिल जाएगा दोस्तों, इस पर एक बार क्लिक कर दें। साथ ही साथ यहाँ पे जो बेल आइकन दिया हुआ है इस पर क्लिक करने के बाद आपको ऑल का ऑप्शन देखने को मिलेगा, इसको भी एक बार सेलेक्ट जरूर कर लेना ताकि आने वाले टी टेन और टी ट्वेंटी मैचेस का वीडियो मैं जैसे ही अपलोड करूँगा आपके पास सीधे नोटिफिकेशन जाएगा और सारे मैचेस का जानकारी आपको इसी प्रकार मिल पाएगा। दोस्तों अगर आपको हमारा बताया गया स्टैट्स पसंद आता है, इस वीडियो से अगर आपको ज़रा भी हेल्प मिलता है तो एक बार इस वीडियो को लाइक करके दोस्तों हमें सपोर्ट जरूर करना। और सबसे इंपॉर्टेंट है कि आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लें। दोस्तों यहाँ पे ना आपको एक एरो का बटन मिल जाएगा, जैसे आप यहाँ पे क्लिक करते हैं आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप का लिंक हो जाएगा। देखो इस ग्रुप में ज्वाइन करना जरूरी है क्योंकि लाइनअप के बाद आपको फाइनल टीम यहीं पे मिलेगा अगर कोई भी चेंजेस होता है तो, इसलिए एक बार जरूर से जरूर ज्वाइन कर लेना। इस वीडियो के नीचे मैंने आपको लिंक शेयर कर दिया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, और जहाँ आप कमेंट करते हैं पहला कमेंट पर लिंक आपको पिन कर दिया है, आप क्लिक करके आसानी से ज्वाइन कर सकते हो। तो चलिए अब स्टैट्स की ओर आगे बढ़ेंगे दोस्तों। ये जो मैच है आठ तीस में ये मैच आपको देखने को मिलेगा, शारजा क्रिकेट स्टेडियम में ये मुकाबला होगा। और यहाँ का पिच रिपोर्ट मैं आपको बता दूं एक सौ पाँच, एक सौ दस के आसपास एक एवरेज स्कोर देखने को मिलने वाला है दोस्तों, बैटिंग फ्रेंडली पिच है। चलिए सी ओ एल के टीम के बारे में बात करते हैं। तो दोस्तों सारे प्लेयर्स का आपको टी ट्वेंटी रिकॉर्ड्स मिलेंगे। इससे पहले जो एक सीरीज खत्म हुआ उसमें दोस्तों सारे प्लेयर्स ने टी ट्वेंटी मैचेस खेला है, तो आपको ये चीज़ ध्यान रखना है कि टी टेन का रिकॉर्ड कहीं पर भी अवेलेबल नहीं है, क्योंकि इससे पहले कोई भी प्लेयर्स ने टी टेन नहीं खेला है, ठीक है। तो ये चीज़ आपको माइंड पे रखना है दोस्तों। लेकिन टी ट्वेंटी का रिकॉर्ड्स मैं आपको दिखाऊंगा, साथ ही साथ दो हज़ार बाईस के अंदर यानी कि यही साल प्लेयर्स ने क्या क्या फॉर्म से प्लेयर्स ने खेला है, ये सारी चीज़ें मैं आपको बताऊंगा। इससे क्या होगा ना कि आपको काफ़ी कुछ हेल्प मिलेगा कि प्लेयर्स का फॉर्म क्या चल रहा है। और जो टी ट्वेंटी मैच अच्छा खेलेगा दोस्तों तो टी टेन मैच अच्छा खेलने ही वाला है, तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। बाकी हरि प्रशांत ये आपको सी ओ एल के टीम की तरफ से आपको विकेट कीपिंग सेक्शन में नजर आएंगे दोस्तों। ग्यारह मैचेस इन्होंने खेला हुआ है, छह हज़ार सतासी रन स्कोर कराया, प्लस फिफ्टी एट विकेट्स निकाले हैं। रिसेंट पांच मैचेस का स्कोर देखोगे तो पहले मैच के अंदर एक रन, फिर दस रन, फिर तेईस रन, फिर अट्ठाईस, फिर यहाँ पे एक रन बनाया हुआ है। बाकी शकूर का रिकॉर्ड देखोगे थ्री नाइन्टी एट मैचेस के अंदर इन्होंने चार हज़ार से यहाँ पे उनचालीस रन स्कोर कराया दोस्तों, प्लस यहाँ पे वन फिफ्टी नाइन विकेट्स निकाले हैं। इनका रिकॉर्ड बहुत ही बेहतर है, आप इनको भी ट्राई कर सकते हैं। दोनों खिलाड़ी का रिकॉर्ड आप देख सकते हो टी ट्वेंटी फॉर्मेट में काफ़ी बेहतर है।
बैटिंग में दोस्तों यहाँ पे रंजीत मानी साठ मैच के अंदर पंद्रह रन प्लस यहाँ पे 54 विकेट्स निकाले हुए हैं। रिसेंट स्कोर में पहले मैच के अंदर 16 रन, फिर यहाँ पे एक रन प्लस एक विकेट, फिर चवालीस रन, फिर छब्बीस रन प्लस तीन विकेट, फिर पंद्रह रन प्लस दो विकेट्स निकाले हैं। दोस्तों ये बैटिंग के साथ साथ आपको बॉलिंग भी कंफर्म करते हुए दिख जाएंगे, आप इनको ट्राई कर सकते हो। जुनेद तेरह मैच के अंदर दोस्तों पाँच रन प्लस चार विकेट निकाला, जिसमें से पहले मैच के अंदर ग्यारह रन प्लस एक विकेट, फिर यहाँ पे चौदह रन, फिर यहाँ पे चौबीस रन प्लस एक विकेट, फिर पच्चीस रन प्लस एक विकेट निकाला हुआ है। तो इनका रिकॉर्ड काफ़ी बेहतर है, आप इनको ट्राई कर सकते हैं। तैमूर अली 322 मैच के अंदर यहाँ पे दोस्तों नौ हज़ार नौ सौ छियासी रन स्कोर करा, प्लस यहाँ पे दोस्तों एक सौ चौदह विकेट्स निकाले भी हैं। तो इनका रिकॉर्ड बेहतर है, लेकिन 2022 के अंदर जितने भी मैचेस खेले यहाँ पे बॉलिंग करने का इनको मौका नहीं मिला है, लेकिन राइट हैंड बैटिंग के साथ साथ आपको राइट हैंड फास्ट बॉलिंग करते हुए दिखेंगे। पहले मैच के अंदर 72 रन, फिर यहाँ पे फिफ्टी फोर्टी नाइन रन, फिर नौ रन, फिर सिक्सटी नाइन, फिर यहाँ पे दोस्तों ट्वेंटी एट रन स्कोर कराए इन्होंने। निखिल का रिकॉर्ड चार मैच के अंदर 95 रन प्लस ग्यारह विकेट्स निकाले हुए हैं। अखिल दास जो कि आठ मैच के अंदर 161 रन प्लस पाँच विकेट निकाले हैं। पहले मैच के अंदर 22 रन, फिर 15 रन प्लस एक विकेट, फिर 9 रन, फिर 28, फिर यहाँ पे तीन रन बनाया हुआ है। लक्ष्मण इस सत्रह मैच के अंदर 428 रन प्लस पंद्रह विकेट निकाले हैं। रिसेंट स्कोर इतना बेहतर इनका है नहीं, तो आप इनको चाहे तो इस मैच के अंदर अवॉइड कर सकते हो। बाकी विदुष शाही दोस्तों दो मैच के अंदर पाँच रन है, आप इनको भी ड्रॉप करना। विष्णु रमेश इनका रिकॉर्ड 68 मैच के अंदर सत्रह सौ अड़तालीस रन प्लस चालीस विकेट्स निकाले हैं। दोस्तों बैटिंग कंफर्म करेंगे दोस्तों, राइट हैंड बैट्समैन है। रिसेंट चार मैचेस के अंदर देखेंगे तो 22 रन, फिर यहाँ पे पंद्रह रन, फिर यहाँ पे सोलह रन, फिर यहाँ पे एक रन बनाया हुआ है, ये इंपॉर्टेंट है। बाकी यहाँ पे बिविन का रिकॉर्ड 62 मैच के अंदर 404 रन प्लस 39 विकेट्स निकाला हुआ है। शिंटो जो कि यहाँ पे 413 मैच के अंदर पंद्रह हज़ार एक सौ एक सौ चौंसठ रन स्कोर कराया प्लस 156 विकेट्स निकाले भी है। राइट हैंड बैटिंग के साथ साथ राइट हैंड फास्ट बॉलिंग करते हुए दिखेंगे आपको, आप इनको ट्राई कर सकते हैं। ऑलराउंडर सेक्शन में देखोगे श्याम रमेश सोलह मैच के अंदर 78 रन प्लस ग्यारह विकेट निकाले, ये भी आपको दो बार कंफर्म गेंदबाजी करते हुए दिख जाएंगे। रिसेंट रिसेंट अगर आप मैचेस में गौर करेंगे देख सकते हो दोस्तों अच्छे विकेट्स भी निकाले हैं, तो आप ले सकते हो। बाकी रिजवान समीर जो कि 28 मैच के अंदर यहाँ पे 650 रन प्लस अड़तीस विकेट्स निकाला हुआ है। कृष्णा चंद्रन 68 मैच के अंदर छः सौ अंठावन रन स्कोर कराया प्लस यहाँ पे दोस्तों 10 विकेट्स निकाले भी हैं। बाकी गोपाल कुमार 332 मैच के अंदर 2000 यहाँ पे उनसाठ रन स्कोर कराया प्लस यहाँ पे 401 विकेट्स निकाले हैं। दोस्तों बॉलिंग के मामले में ये खिलाड़ी का रिकॉर्ड काफ़ी बेहतर है, बल्लेबाजी भी कर लेंगे। बाकी यहाँ पे इंतजार अली चार मैच के अंदर सात रन, जिसमें से रिसेंट स्कोर में पहले मैच के अंदर एक रन प्लस दो विकेट, दूसरे मैच के अंदर दो विकेट। अब बॉलिंग में देखोगे दोस्तों यहाँ पे मोहम्मद जिसन भट्ट जो कि सात मैच के अंदर चार रन प्लस नौ विकेट निकाला है। सुल्तान अहमद ट्वेंटी वन मैच के अंदर फोर्टी टू रन प्लस एक विकेट निकाला है। ये भी आपको कंफर्म दो बार गेंदबाजी करते हुए दिख जाएंगे। पहले मैच के अंदर आठ रन प्लस एक विकेट, फिर ग्यारह रन प्लस दो विकेट, फिर दो विकेट, फिर एक विकेट, फिर बारह रन प्लस दो विकेट निकाला हुआ है। दो ओवर फिक्स है बॉलिंग करते आपको दिखेंगे।
प्रथम 82 मैच के अंदर सात सौ पैंसठ रन प्लस 102 विकेट्स निकाला हुआ लेग स्पिनर है। कृष्णा कुमार 15 मैच के अंदर चार सौ सत्ताईस रन स्कोर कराया। मनप्रीत सिंह का रिकॉर्ड 138 मैच के अंदर इकतीस सौ सतासी रन स्कोर कराया, प्लस यहाँ पे 37 विकेट्स निकाले हैं। दोस्तों बॉलिंग इनका काफ़ी बेहतर है, ग्यारह रन प्लस एक विकेट, फिर दो विकेट, फिर यहाँ पे पंद्रह रन, फिर यहाँ पे एक रन प्लस दो विकेट, फिर तैंतीस रन प्लस एक विकेट इन्होंने निकाला है। तो आप इनको ट्राई कर सकते हैं। ये दोस्तों सी ओ एल का बैटिंग ऑर्डर है और आपको ध्यान रखना है दोस्तों सारे प्लेयर्स का जो रिकॉर्ड्स देख रहे हैं इसी के बेसिस पे आपको प्लेयर्स को अपनी टीम के अंदर लेना है। और ये दोस्तों ध्यान रखना है कि जो प्लेयर्स टी ट्वेंटी में अच्छा खेला है, जैसे कि आप देख सकते हैं ये टी ट्वेंटी में अच्छा विकेट्स निकाला है, यहाँ पे यहाँ पे मनप्रीत सिंह अच्छे विकेट्स निकाला है, तो बॉलिंग यहाँ पे भी इनको मिला है फास्टर गेंदबाज, और फास्टर गेंदबाज को सपोर्ट भी इस ग्राउंड पर ज़्यादा अच्छा मिलता है, तो यहाँ पे विकेट्स निकाल सकते हैं, संभावना है, तो आप इनको ले सकते हो। वही अगर आप जेवीएस का रिकॉर्ड देखोगे दोस्तों, यहाँ पे यासिर, यहाँ पे उमर यासिर जो कि यहाँ पे पाँच सौ सत्तर मैच के अंदर अट्ठारह हज़ार पाँच सौ आठ रन स्कोर कराया, प्लस फिर थर्टी फोर विकेट्स निकाला हुआ है। जिसमें से रिसेंट स्कोर में पहले मैच के अंदर ट्वेंटी फोर रन, फिर सात रन, फिर पैंतीस रन, फिर अट्ठाईस, फिर यहाँ पे तेरह रन स्कोर करा है। ये इंपॉर्टेंट है। बाकी यहाँ पे दोस्तों बात करेंगे दोस्तों अद्वैता गोविंद का रिकॉर्ड, तीन मैच के अंदर दस रन प्लस एक विकेट है, आप इनको ड्रॉप करना है, इनके खेलने के भी थोड़ा कम चांस है। बैटिंग में दोस्तों किरण मोहन नौ मैच के अंदर संतावन रन प्लस तीन विकेट निकाला हुआ है। उमर खलीद नौ मैच के अंदर तीन सौ अंठावन रन प्लस पंद्रह विकेट निकाले हैं। बैटिंग और बॉलिंग ये भी करते हुए आपको दिख जाएंगे। बाकी यहाँ पे साइड हैडर को ड्रॉप करेंगे आप। उस्मा मोहम्मद पैंतीस मैच के अंदर एक सौ पाँच रन प्लस थर्टी फोर विकेट्स निकाला है, राइट हैंड बैटिंग के साथ साथ ये भी राइट हैंड फास्ट गेंदबाजी करते हुए दिख जाएंगे। यहाँ पे बात करेंगे दोस्तों यहाँ पे बिलाल अबीद का रिकॉर्ड, तो सात मैच के अंदर यहाँ पे दो सौ पंचानवे रन प्लस यहाँ पे एक विकेट निकाला हुआ है दोस्तों। ये बारह रन प्लस चार विकेट पहला मैच के अंदर, फिर तीन रन प्लस दो विकेट, फिर यहाँ पे एक रन और लास्ट मैच के अंदर दो रन। नरीन का रिकॉर्ड दोस्तों इनको ड्रॉप करना है आपको। मैं मोहम्मद यहाँ मोहम्मद इशाम का रिकॉर्ड दोस्तों देख सकते हैं, यहाँ पे मोहसिन ईशान इस्लाम जो कि यहाँ पे नौ मैच के अंदर बत्तीस रन प्लस बारह विकेट निकाला, आप इनको ड्रॉप करना। हबीब अशीफ सिक्सटी फाइव मैच के अंदर seven hundred twenty seven run score कराया प्लस पाँच विकेट निकाला हुआ है। अनिल राठौड़ अट्ठारह मैच के अंदर एक सौ बासठ रन प्लस उन्नीस विकेट है। ऑलराउंडर सेक्शन में देखोगे दोस्तों अब्दुल रहमान मलिक जो कि तीन सौ इक्कीस मैच के अंदर तेरह हज़ार छः सौ तैंतालीस रन स्कोर कराया प्लस पैंतीस विकेट्स निकाले हैं। राइट हैंड बैटिंग के साथ साथ राइट हैंड फास्टर गेंदबाज, आप इनको भी ट्राई कर सकते हैं। बाकी अगर आप देखोगे ना अशफाक अली का रिकॉर्ड वन ट्वेंटी एट मैच के अंदर यहाँ पे दोस्तों दो हज़ार चौवन रन स्कोर कराया प्लस यहाँ पे छियालीस विकेट्स निकाला हुआ है। जुनैद ज़की को ड्रॉप करेंगे, हसन जैसे असीम का यहाँ पे अजीम, ये दो प्लेयर्स हैं, इन दोनों प्लेयर्स को ड्रॉप करना है आपको। और बॉलिंग में देखोगे दोस्तों यहाँ पे फहाद अहमद जो कि थर्टी टू मैच के अंदर two ninety seven run plus twenty six wickets निकाला हुआ है, इन दोनों को ड्रॉप करेंगे। मोहम्मद कसीम वन फोर्टी टू मैच के अंदर thirty four hundred eighty two wickets निकाला हुआ प्लस यहाँ पे एटी सिक्स विकेट्स यहाँ पे दोस्तों रन्स बनाए हैं, यहाँ पे एटी टू एटी सिक्स विकेट्स निकाले हैं। ये राइट हैंड बैटिंग के साथ साथ राइट हैंड फास्टर गेंदबाज दोस्तों आप इनको भी ट्राई कर सकते हैं। यहाँ पे सेठ उमर अली, इनका रिकॉर्ड कुछ खास नहीं दोस्तों, जायद नजीर को भी ड्रॉप करेंगे आप। अली राजा अड़तीस मैच के अंदर सतहत्तर रन प्लस अठारह विकेट निकाला हुआ है। कसीम का रिकॉर्ड सात मैच के अंदर आठ रन प्लस आठ विकेट निकाले हैं दोस्तों, आप इनको भी ड्रॉप कर सकते हैं, इनके खेलने के थोड़ा कम चांस है। बाकी सारे प्लेयर्स का बैटिंग यहाँ पे दोस्तों सारे प्लेयर्स का रिकॉर्ड आपके सामने है।
लगभग दोस्तों यहाँ पे सेम बैटिंग ऑर्डर जो मैं आप आगे आपको बताने वाला हूँ, रिकॉर्ड्स के बेसिस पे आप टीम बनाओ, ठीक है, जिनका रिकॉर्ड काफ़ी बेहतर है, जो अच्छा खेले हैं, बैटिंग बॉलिंग दोनों कराए अपने करियर के अंदर, उनको अपने टीम के अंदर आपको लेना है। बाकी मैं अभी आपके लिए एक टीम क्रिएट किया है जो कि सारे इन्फॉर्मेशन के बेसिस पे बनाया हूँ, तो टीम एक बार आप देख लो, आपको और ज़्यादा हेल्प मिलेगा कि कौन से इंपॉर्टेंट प्लेयर को आखिर मैंने लिया है। शुरुआत करेंगे सबसे पहले विकेट कीपर से। मैंने कहा था कि एच प्रशांत को ट्राई करेंगे और यहाँ पे दोस्तों यू यासिन, इन दोनों का रिकॉर्ड ना विकेट कीपर में काफ़ी बेहतर है, टी ट्वेंटी फॉर्मेट में काफ़ी बढ़िया खेला है, साथ ही साथ 2022 के अंदर भी काफ़ी बढ़िया खेले, इसलिए इसमें ट्राई करूंगा। देखो अगर यहाँ पे यू यासिन खेलते हैं तो ये टीम के आपको मिडिल ऑर्डर पर बैटिंग करते हुए दिख जाएंगे, लेकिन विकेट कीपरिंग करेंगे जे जे वी एस की टीम की तरफ से, ठीक है, और इस वजह से ये इंपॉर्टेंट भी है। बैटिंग में दोस्तों मैंने तीन बैट्समैन को लिया हुआ है, आर मानी, एश हाइडर, ये दोनों के दोनों खिलाड़ी टीम के टॉप ऑर्डर पर खेलेंगे। हाँ, यहाँ पे टी अली को आप ले सकते हैं, इनका भी रिकॉर्ड्स काफ़ी बेहतर है, इनका सिलेक्शन कम है क्योंकि इनके खेलने के थोड़ा कम चांस है, अगर ये खेलते हैं तो ध्यान रखना ये खिलाड़ी बहुत इंपॉर्टेंट है टी ट्वेंटी फॉर्मेट में, काफ़ी बढ़िया रिकॉर्ड्स इनके नाम। ऑलराउंडर सेक्शन में दोस्तों तीन ऑलराउंडर को मैंने लिया हुआ है, एस रमेश, ए रहमान आपके लिए बेस्ट रहेगा, और यहाँ पे गोपाल को मैं ले रहा हूँ, गोपाल कुमार काफ़ी बढ़िया ऑप्शन रहेगा जो कि बैटिंग बॉलिंग दोनों से काफ़ी बढ़िया इनका पॉइंट है दोस्तों टी ट्वेंटी फॉर्मेट में। तो इन तीनों प्लेयर्स को मैं ले रहा हूँ, अगर आप चाहें तो आर सबीर को ट्राई कर सकते हैं, मैं फिलहाल इनको ड्रॉप कर रहा हूँ। बॉलिंग में दोस्तों तीन बॉलर को लिया हुआ है, एफ अहमद अपने स्पेल के दो बार कंफर्म गेंदबाजी करेंगे, एम जिसन भी टीम के शानदार गेंदबाजी दोस्तों, यहाँ पे इनको अपने जेवीएस की टीम की तरफ से इनको भी ट्राई करने वाले हैं, ये भी टीम के शानदार बॉलर है। बाकी टीम प्रीव्यू मेरा आप देख सकते हैं, जिसमें से कैप्टनसी के लिए आर मानी और यहाँ पे ए रहमान यहाँ पे वाइस कैप्टनसी के लिए शानदार रहने वाला है, ठीक है। तो देखो अब इस टीम को आप लोग सेव कर लो और लाइनअप का वेट करना, अगर एक दो प्लेयर चेंज होता है दोस्तों तो आपको मैं टीम अपडेट कर दूंगा हमारे टेलीग्राम ग्रुप में, तो टेलीग्राम ग्रुप को मिस नहीं करना है, ठीक है। इस वीडियो के नीचे मैंने आपको लिंक शेयर कर दिया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप क्लिक करके ईजी ज्वाइन कर सकते हो। थैंक्स।